सेफली खान के बेटे इब्राहिम अली ने गर्ल्फरेंड पलक तिवारी को लगाया गले दिवाली पार्टी में काश्वल लोग में रूमर्ट बॉइफरेंड से मिलने पहुंची थी श्वेता की लाडली अब लवबट्स का वीडियो सोशल मीडिया पर भी वारल हो गया है दरसल सेफली खान के बड़े बेटे इब्राहिम अली खान ने अभी बॉलिवूड में कदम भी नहीं रखा है लेकिन उससे पहले ही वो मीडिया लाइम लाइट में बने रहते हैं देवरा अक्टर के बेटे का नाम पिछले काफी समय से श्वेता तिवारी की बेटी पलक तिवारी के साथ जुड़ रहा है पलक और इब्राहिम अक्सर एक साथ पार्टी करते हुए स्पॉट भी किये चाते हैं और इसी कड़ी में बीते शनिवार अबुजानी संदीब खोसला ने हर साल की तरह इस साल भी शांदार दिवाली पार्टी होस्ट की जहां काई सेलिब्स शामिल हुए इस दोरान इब्राहिम अली को उनकी रूमर्ट गोर्फरिंड पलक तिवारी के साथ देखा गया पलक तिवारी को इब्राहिम अली खान ने पार्टी में इंट्री करने से पहले गेट पर गले लगा कर मुलगात की पार्टी में इब्राहिम ने पलक को विजय वर्मा और तमना भाटिया से भी मिलवाया इंस्टीग्राम पर जो विडियो सामने आया है उसमें पलक तिवारी को अबुजानी संदीव खोसला की दिवाली पाटी के वेन्यू के बाहर अपनी कार से उतरते हुए देखा जा सकता है वहीं पलक ने मिलियन डॉलर की मुसकान बिखेडते हुए पापराजी के सामने पोस भी दिया इसके बाद वो अपने रूमर बॉइफरिंड इब्राहिम अली खान से गले मिलते हुए दिखाई दी पलक को देखकर लग रहा था कि वो पाटी के लिए नहीं बलकि सिरफ अपने खास दोस्त या फिर रूमर बॉइफरिंड से मिलने वहां आई है पलक ने इस खास मौके के लिए ब्राउन टॉप और ब्लू जीन्स पहनी थी और अपने बालों को खुला रखा था पलक इस कैशुल लुक में बेहधी खुबसूरत लग रही थी वहीं इब्राहिम किसी राजकुमार से कम नहीं लग रहे थे इब्राहिम ने काले रंग की कड़ाई वाली बंद गले वाला स्टाइलिश कोट पहन रखा था अब इस वीडियो के सामने आने के बाद गौसप का गल्यारा एक बार फिर से चरम पर है इन दोनों की लव स्टोरी एक बार फिर से फैन्स की नजरों में आ गई है इब्राहिम और पलक की बात करें तो हाल ही में उन्हें कई मौकों पर साथ देखा गया है हाला कि रूमर लव बर्ट्स ने अब तक इस बात की पुष्टी नहीं की है कि एक दूसरे को डेट कर रहे हैं या नहीं लेकिन उनकी लगतार पाब्लिक अपिरेंस से ये साफ पता चलता है कि इनके बीच कोई खास रुष्टा है वारल हो रहे हैं वीडियो में भी आप देख सकते हैं कि कैसे जब पलकतेवारी वेन्यू पे पहुँचती है तो इब्राहिम उन्हें देख कर जिस गर्म जोशी से उन्हें हक करते हैं उससे उनका बॉंड साफ नजर आता है वैसे तो जादे तर इन दोनों को साथ में पाब्लिकली स्पोर्ट किया ही जाता है और जब भी एक अपुल स्पोर्ट होता है तो इनके बीच में एक बॉंड नजर भी आता है इने साथ देख कर ये पता चलता है कि इनके बीच कोई खास रिश्टा तो जरूर है जिसे वो अभी ऑफिशल नहीं करना चाहते हैं